हम लोग भगवत गीता के प्रथम अध्याय के उनचालीस और चालीस श्लोक को पढ़ेंगे। थर्टी एट में क्या सुना था हमने? यद्यप्येते न पश्यन्ति लोभोपहत चेतसः कुलक्षयकृतं दोषं मित्रद्रोहे च पातकं। कथं न ज्ञेयमस्माभिः पापदस्मा निवर्तितुं कुलक्षयकृतं दोषं प्रपश्यद्भिर्जनार्दन। यद्यपि एते, यद्यपि ये लोग न पश्यन्ति, नहीं देख रहे, किस कारण से? ये लोग मतलब कौरवादी। लोभो बहुत चेतसा, लोभ के कारण उनकी चेतना अपहृत कर ली गई है, छीन ली गई है। क्या नहीं देख रहे हैं? कुल क्षय कृत दोष को, कुल के क्षय के किए जाने के द्वारा जो दोष उत्पन्न होगा उसको नहीं देख रहे हैं। मित्र दोहे चपातकम, और मित्रों से द्रोह करने के पाप को भी नहीं देख रहे हैं। कथम न गेयम अस्मा भी, कथम न कथम न गेयम, हम इसको जान रहे हैं और अस्मा भी हमारे द्वारा क्यों, किस प्रकार से पापात अस्मान निवर्त तुम इस प्रकार के पाप से निवर्तन ना हो, किस प्रकार ना हो मतलब होना ही चाहिए। क्यों? कुल क्षय कृतम दोषम प्रपश्यद्भिर, इस कुल क्षय, कुल के क्षय के किए जाने से, कुल क्षय किए जाने के दोष को हम बहुत अच्छी से तरह से अच्छी प्रकार से देख रहे हैं। हे जनार्दन, हे भगवान श्री कृष्ण, तो मान लो भगवान पूछें कि भाई वो कुल के क्षय का दोष क्या है, तो अब वह इसका उत्तर दे रहे हैं। किस कुल के क्षय के दोष को देख करके आप इस युद्ध को नहीं करना चाहते हैं, वह इस श्लोक में बोल रहे हैं। Is it okay? चलिए, प्लीज स्टैंड आफ्टर मी। कुलक्षये प्रणश्यन्ति कुलधर्मः सनातनाः।
कुलक्षये प्रणश्यन्ति कुलधर्माः सनातनाः।
धर्मे नष्टे कुलं कृत्स्नम् अधर्मो भवत्युत।
धर्मे नष्टे कुलं कृत्स्नम् अधर्मो अभिभवत्युत।
कुलक्षये कुलक्षये प्रणश्यन्ति कुलधर्माः सनातना।
कुलक्षये प्रणश्यन्ति कुलधर्माः सनातनाः।
धर्मे नष्टे कुलं कृत्स्नम् अधर्मो भवत्युत।
कुले धर्मे नष्टे कुलं कृत्स्नम् अधर्मो अभिभवत्युत।
हाँ, एक कठिनाई है, उत नहीं है, उता,
उत।
उता,
उत।
उता भी नहीं, उता।
उत।
<laughs> किम उता, वैसे आता ना उसे उता।
किमुत?
उत बार बार जो भक्त लोग पारायण कर रहे थे, मैं बोला नहीं, वो उत बोल दे रहे थे। उत बोलने से वो कट जा रहा है, उसका उसमें हलंत ऐड कर देना है। कुलक्षये प्रणश्यन्ति कुलधर्मः सनातनाः।
कुलक्षये प्रणश्यन्ति कुलधर्माः सनातनाः।
धर्मे नष्टे कुलं कृत्स्नम् अधर्मो भवत्युत।
धर्मे नष्टे कुलं कृत्स्नम् अधर्मो अभिभवत्युत।
आ नहीं बोलेंगे, एस है वो, अधर्मो भी भवत्युत।
ठीक है। अधर्मो भवत्युत।
धर्मे नष्टे कुलम कृत्स्नम अधर्मो भी भवत्युत।
धर्मे नष्टे कुलं कृत्स्नम् अधर्मो भवत्युत।
देख रहे हैं अच्छा लग रहा है सुनने में ना, वो जैसे है उसको प्रोनाउंस करेंगे तो सुनने में अच्छा लगेगा। फिर से बोलिए, कुलक्षये प्रणश्यन्ति कुलधर्माः सनातनाः।
कुलक्षये प्रणश्यन्ति कुलधर्माः सनातनाः।
धर्मे नष्टे कुलम कृत्स्नम अधर्मो भी भवत्युत।
धर्मे नष्टे कुलं कृत्स्नम् अधर्मोऽभिभवत्युत।
कुल का नाश होने पर सनातन कुल परंपरा नष्ट हो जाती है और इस तरह शेष कुल भी अधर्म में प्रवृत्त हो जाता है। कुल का नाश होने का अर्थ क्या है? जो वृद्ध लोग हैं, जो कुल की परंपराओं को धारण किए हुए थे, उनका नाश हो जाने से। इसको बहुत आसानी से आप समझ सकते हैं कि अपने जीवन में सब कुछ आप किताब से नहीं समझे हैं, बल्कि ये कहा जाए कि बहुत कुछ अपने नानी, दादी, दादा, दादी से सीखे हैं। यदि वो रहे थे तो हमारे तानिश पर तो बहुत कुछ सिखाते हैं। हमारी दादी से मैंने ये सीखा, हमारी नानी से ये सीखा, या बड़े लोगों से हम बहुत जल्दी सीखते हैं। किताब में होगा नहीं वो आगे की बात है। ये लोग, पहली बात तो उस जमाने में उतनी किताबों का फैशन नहीं था, वो वैदिक ज्ञान परंपरा में ही प्राप्त किया जा रहा था। तो परंपरा बीच में कोई गायब हो जाए, वो व्यक्ति ना रहे, तो कुल, कुल का क्षय हुआ कि नहीं? कुल का क्षय, और उस प्रकार से कुल की परंपरा का क्षय भी हो गया। समझ में आ रहा है? इजी बात है। तो कह रहे हैं कि हम यहाँ पे जितने वृद्ध पितामह आदि हैं, आचार्यगण हैं, ये सब मारे जाएंगे तो कुल का क्षय हो जाएगा कि नहीं? और उनके क्षय से कुल की परंपरा का क्षय हो जाएगा। अब अगर जो संतान इत्यादि उत्पन्न होंगी, उन्हें कैसे मालूम चलेगा कि धर्म क्या है और अधर्म क्या है? अगर यहाँ हमारे सामने उपस्थित छोटे से बच्चे हैं, चिराग, बेटा आप माइक दीजिए उनको, माइक को पता है आपको, पता है बेटा पाप क्या होता है?
हरे कृष्णा।
हाँ, पाप क्या होता है पता, पता है आपको? और पुण्य क्या होता है? वेरी गुड, हम इसीलिए आपसे प्रश्न किए थे। ये चिराग छोटे से हैं, कितनी उम्र बेटा आपकी, इतना तो पता होगा आपको।
हैं?
उम्र कितनी है आपकी?
आ, सात।
सात साल। तो अब देखिए, सात साल के बच्चे को नहीं पता होता है, तो कोई बड़ी बात नहीं, हमको भी नहीं पता होता कि पाप और पुण्य का मतलब क्या है। तो आप बताइए, जब पाप और पुण्य का अर्थ ही नहीं पता है, तो बताइए अगर मान लीजिए कोई सिखाने वाला ना हो तो आगे बड़ा होकर भी व्यक्ति समझ नहीं पाएगा कि पाप और पुण्य का अर्थ क्या है। जैसे मांस खाना पाप होता है, तो बच्चों को पता चलेगा तो बचपन से सीख जाएंगे, हाँ नहीं खाना चाहिए। तो के बाद क्या यह समाज में आप देख रहे हैं या नहीं?
अब बुरा नहीं मानेंगे, लेकिन देखिए बहुत ब्राह्मण कुल में भी लोग मांस खाना शुरू कर दिए इज इट नॉट तो क्यों हो रहा है? वह कहीं ना कहीं उनका जो परंपरा है वो ब्रेक हुई है। बताने वाला नहीं रहा कि नहीं तुम्हें सुबह, अरे मांस खाना तो चलिए बहुत बड़ी बात हो गई, सुबह नहीं उठ रहे हैं लोग। एक घर में है मतलब है मतलब ब्राह्मण परिवार है, लेकिन वहाँ कोई छह बजे उठता नहीं, छह बजे तक भी नहीं उठता है। तो ये स्थिति का कारण क्या है समझ रहे हैं? कहीं ना कहीं सिखाने वाले का ब्रेक हो गया है। और इसके विपरीत देखिए, विपरीत है बिल्कुल कैसे कॉन्ट्रास्टिव जक्स्टा पोजीशन है, <laughs> सामने कॉन्ट्रास्ट में लगा दीजिए। तो श्रील प्रभुपाद जी ने एक नए कुल का निर्माण कर दिया कि नहीं? नया कुल तो नहीं है, लेकिन एक कैसे रिवाइवल कहना चाहिए। हमारे पितामह श्रील प्रभुपाद जी के रूप में हैं, तो उनसे कितनी सारी शिक्षा हम लोग को प्राप्त हो रही है ऑब्वियसली उनके शिष्यों के द्वारा और अन्य भक्तों के द्वारा जिन्होंने उनका संपर्क प्राप्त किया। और उससे अब देख रहे वो प्रिजर्व रह रही है। प्रभुपाद ने बोला साढ़े चार बजे मंगल आरती, तो अब इधर भी भक्त, आज का भक्त भी यही बोल रहा है कि साढ़े चार बजे मंगल आरती। क्या सबको साउंड सुनाई पड़ रहा है या सुनाई पड़ रहा है? अपने एंड पे आप तो चेक कर लीजिएगा। तो मान लीजिए कि इस्कॉन की परंपरा छूट जाए तो कोई बताने वाला नहीं रहेगा साढ़े चार बजे मंगल आरती। मेक सेंस, बस सिंपल सी बात है कि नहीं? तो कुल के क्षय से कुल परंपरा नष्ट होती है और उससे अधर्म की प्रवृत्ति होती है, ये सबको समझ में आ रहा है। जब लोगों को पता ही नहीं होगा कि ये धर्म है कि अधर्म है, क्या धर्म है और क्या धर्म है, तो ये समझ लीजिएगा कि प्राय हमारी प्रवृत्ति अधर्म की तरफ ही रहती है। धर्म जाने के बाद भी धर्म में प्रवृत्ति नहीं होती है, और अगर पता ही नहीं होगा तो फिर फिर ओके। तो लोग आगे पढ़ते हैं, इसका अन्वय देखिए। कुल क्षय, कुल का नाश होने पर, यानी कि जितने भी वयोवृद्ध हैं इनके मर जाने पर, सनातन कुल धर्म, शाश्वत पारिवारिक परंपराएँ। शाश्वत का मतलब बहुत लंबे काल से जो चली आ रही हैं। अब शाश्वत का अर्थ यहाँ पे सृष्टि के पहले तो नहीं हो सकता है, सृष्टि के पहले ही, <laughs> सृष्टि के बाद ही हुआ होगा, ये बात हो रही है। जैसे भगवान ने भी गीता का ज्ञान हाँ, सूर्यदेव को दिया है। वैसे भगवद गीता का ज्ञान शाश्वत है, लेकिन प्रकट रूप में तो शाश्वत नहीं है। सृष्टि जब होती है उसके बाद ही ज्ञान दिया जाता है। तो शाश्वत का अर्थ समझना चाहिए कि चलती, चलने आ, जो चलती आ रही है उस तरह से कर लीजिए। प्रणश्यंती, विनष्ट हो जाती हैं, बहुत अच्छी प्रकार से नष्ट हो जाती हैं। धर्म नष्टे, और धर्म नष्ट होने पर अधर्म यानी अधर्म, कृष्णम संपूर्ण यानी कुलम अभिभवती, कुल को बदल देता है, उत ऐसा कहा जाता है। तो यानी ऐसा कहा जाता है मतलब अर्जुन ने ये बात सुनी है और इस कारण से उस दोष को देख रहे हैं, कौरवों ने नहीं सुनी है।
कौरवों ने भी सुनी है। तो दिखाई क्यों नहीं पड़ता? लोभोपत चेतसा। लोभ के कारण उनकी चेतना हर ली गई है तो सुनने के बाद भी वह समझ नहीं पा रहे हैं। ओके फाइन अभिभवती का अर्थ यहाँ पे ले जा रहा है, बदल देते हैं। श्रीधर स्वामी कहते हैं, व्यापनोति, अधर्म व्याप्त हो जाता है मतलब इसे प्रसारित, वहाँ फैल जाता है। और यहाँ पे बोल रहे हैं गीता भूषण बोलते हैं, ग्रसती <laughs> ग्रसती, कृष्णम कुलम, पूरे संपूर्ण कुल को अधर्म खा जाता है। <laughs> क्या क्या अर्थ ले रहे हैं देखिए, अभिभवती का। <laughs> थोड़ा अद्भुत अर्थ ले, ग्रसती खा जाता है उसको। यह तो देखा, इस शब्द को हमने कई बार सुना होगा कि पाप खा गया उसको, तो खा गया का मतलब उसकी बुद्धि पूरा भ्रष्ट कर दी। संस्कृत देखिए, कुल क्षय प्रणश्यन्ति, कुल के क्षय से प्रणश्यन्ति, नाश हो जाता है। किसका नाश हो जाता है? कुल धर्म सनातन सनातन कुल धर्म अर्थात वर्णाश्रम धर्म का नाश हो जाता है। उससे क्या होता है? धर्म में नष्टे, धर्म के नष्ट होने से कुलम कृष्णम अधर्मो भी भवति। कुलम कृष्णम मतलब संपूर्ण कुल को अधर्म अभिभवती, संपूर्ण कुल में अधर्म व्याप्त हो जाता है या संपूर्ण कुल को अधर्म परिवर्तित कर देता है। ये बड़ा सुंदर अर्थ प्रभुपाद यहाँ लिए, परिवर्तित कर देता है, समझ रहे हैं? जिस स्ट्रीम में, जिस डिसिप्लिन में वो चलने चाहिए थे वह चेंज कर दिया जाता है। आपको पता है श्रील प्रभुपाद जी का इंस्ट्रक्शन क्या था? काफी important instruction, don't change anything, don't add, don't subtract. Okay, Prabhupada ji बोले भी हैं कई बार उसको कि देर इज एनफ तपस्या, do not create your own, जो है उसी को कर लें, ठीक है। उता मतलब यहाँ पे लिया जा रहा है, उता के अर्थ भी लिए गए हैं, उता को अपि के अर्थ में भी लिया गया है और अपि को निश्चयात्मकता के रूप में लिया है कि भाई निश्चित बात है कि अधर्म प्राप्त, अधर्म जो है वह पूरे कुल को प्रभावित करेगा। अच्छा, एक बात आपने ध्यान दी, मारे कितने लोग जाएँगे? लिमिटेड, कुल के सभी लोग नहीं मारे जाएँगे। अगर आप विचार करें श्लोक पे, कुल के लोगों को मारने में अगर कितने कुल के लोग मारे जाएँगे, बीच पितामह गिने चुने लोग मारे जाएँगे, लीडर कह लीजिए। लेकिन अधर्म कितने लोगों को मार देगा? सबको मार देगा। सोचने वाली बात देखा है ना, अधर्म भी कुलम कृष्णम, संपूर्ण कुल को, कुल क्षय का अर्थ यह नहीं कि ये सारे ही लोग मार दिए जाएँगे। ये सबको समझ में आ रहा है कुल क्षय का अर्थ यहाँ पे क्या है? कुल यहाँ लिखा नहीं कि कृतस्नम कुल क्षय, संपूर्ण कुल के क्षय की बात नहीं की जा रही है। ऐसा नहीं है कि इस युद्ध में अब कोई बचेगा ही नहीं।
जैसे भी हमें तानिश प्रभु बता रहे थे कि इनके जो आयुर्वेद के टीचर हैं वो ज्ञान पूरा ट्रांसफ़र नहीं किए किए हैं, कुछ, कुछ हद तक किए हैं, कुछ छोड़ दिए हैं, तो वो कुछ ज्ञान तो उनके संग ही चला जाएगा। Does it make sense to you? ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। अच्छा, हमारे लिए संग फायदा अगर हम मैपिंग करें इस्कॉन में तो प्रभुपाद जी को जो कुछ भी कहना था वो अपने ग्रंथों में कह के गए हैं, ऐसा नहीं कि कुछ छोड़ दिए हैं। तुम लोग अब जब गोलोक में आओगे तब बताऊंगा। <laughs> कुछ बातें खैर गोलोक में मालूम चलेंगी, लेकिन गोलोक पहुंचने के लिए जो कुछ भी चाहिए वह है सब हमारे पास प्रभुपाद ग्रंथों द्वारा उपलब्ध है। ये बहुत बड़ा, बहुत सुंदर शिक्षा प्राप्त हो रही है। We must know what is there in our dharma. Srila Prabhupada क्यों बार बार कहते थे हमें ग्रंथों को पढ़ना चाहिए? क्योंकि ये कुल परंपरा बनी रहनी चाहिए, और नहीं तो सभी बस हाथ पैर के ही कार्य करते रहेंगे और किसी को नहीं पता रहेगा कि भगवत गीता भागवत में क्या है, तो आप कैसे शिक्षा दोगे लोगों को? आगे की जो भविष्य में जो लोग आएंगे, चाहे वो शिष्य के रूप में आए, चाहे वो संतानों के रूप में, किसी तरह से भी आए, उनको कैसे मालूम चलेगा धर्म क्या है? ठीक है, सो गो फॉरवर्ड। हमको ये शब्द बहुत अच्छा लग रहा है, कुलम कृष्णम अभिभवती, बदल देता है। जिस स्वरूप में इस्कॉन को, हम तो इस्कॉन पे प्रोजेक्ट कर रहे हैं इसको कि प्रभुपाद ने इस्कॉन को सेटअप करके दिया है। बहुत सिंपल है, मनमना भव मद भक्तो मदयाजी मामना, यही सिद्धांत है, ये कृष्ण भावनामृत है। वो कहीं बदल बदल ना दी जाए, और ये बदलाव बाहर से <laughs> क्या इस्कॉन के अंदर से ही आ सकता है अगर भक्त लोग श्रवण कीर्तन नहीं करते, सिद्धांत को नहीं समझेंगे, then they can be in different movement who may not be practicing मनमना भव मद भक्तो मद्याजी माम नमस्करो। कुछ बातें समझ रहे हैं? कृष्ण भावनामृत क्या है? मनमना भव मद भक्तो मद्याजी माम नमस्करो, इस सिद्धांत सब पढ़ चुके हैं इसको। यदि श्रवण कीर्तन नहीं करेंगे तो हो सकता हो कि हमें लग रहा है कि हम इंस्टीट्यूशन के ढांचे में हैं, लेकिन कलयुग हमको अधर्म, कलयुग अध, अधर्म का बंधु याद आ रहा है भागवत से, अधर्म का भाई, वह हमारी बुद्धि को परिवर्तित कर सकता है। It is very much there.
गीता भूषण टीका। कुलक क्षय, ये प्रभुपाद जी का स्टेटमेंट आप देखिए, मेरे मंदिर वाले ऑफ़िस के बाहर लिखा हुआ है। पढ़ा है कभी आपने? We have set up a very great institution and my only fear is that it may not be destroyed by some personal ambition. I only pray that you Krishna, you use all intelligence for serving Krishna and not for some personal ambition. We have established a great institution and my fear is that it might get destroyed. It cannot, ISKCON cannot be destroyed from outside, only from inside. मैं इस्कॉन बहुत बड़ी संस्था है और बहुत इससे बड़ा परोपकार कोई जगत में कर नहीं रहा है। कृष्णा कॉन्शियसनेस। लेकिन अगर भक्त लोग अपनी बुद्धि का उपयोग किसी, और कह सकते हैं क्या उसको, पर्स व्यक्तिगत अपना उल्लू सीधा करने के लिए, समझ रहे ना, महत्वाकांक्षा को पूरा करने के लिए लग जाएँगे और भगवान की मुख्य सेवा को भूल जाएँगे, प्रचार की सेवा को, कृष्ण भावनामृत आंदोलन की सेवा को, तो ये इंस्टीट्यूशन नष्ट भी हो सकता है। सो इसीलिए बार बार हमें सिद्धांत को सीखना बहुत जरूरी है। और ये सिद्धांत सिद्धांत हमको बोलना नहीं, हमको अच्छा भी लगता नहीं बोलने में। कृष्ण कथा, इज इट नॉट? यहाँ पे देख रहे हैं कि कुल के क्षय से नुकसान होता है। यद्यपि भक्तों को गोली नहीं मारी जा रही है, लेकिन एक अज्ञा नहीं पढ़ना, कृष्ण के बारे में नहीं जानना, यह भी एक प्रकार के मर जाना ही तो हुआ ना। गीता भूषण टीका, कुलक क्षय शब्द से अर्जुन कुल का नाश करने के पाप के व्याख्या का वर्णन कर रहे हैं। समझ में आई बात? किस कुल क्षय के पाप के बारे में आप बात कर रहे हो जिसे आप डरते थे, तो इसमें बता रहे हैं कि कुल का क्षय होगा, उसके पाप के बारे में व्याख्या कर रहे हैं। कौन सा पाप उपस्थित हो जाएगा? कुल धर्म अर्थात कुलोचित, कुल के लिए उचित अग्निहोत्रादि धर्म जो कुल परंपरा से प्राप्त हुए हैं, अर्थात सनातन, वह यज्ञकर्ता के नष्ट होने से नष्ट हो जाएँगे। बहुत सीधी सीधी बात है। देखो, हम लोग श्रीमद् भागवतम या भगवद गीता चर्चा कर रहे हैं, चिराग प्रभु आके बैठे हुए हैं, हम लोग मनोहर कहानी पढ़ रहे हैं, न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं चिराग की, हम लोग भगवद गीता पे कुछ पढ़ रहे हैं। कुछ पता है आपको भगवद गीता? अब ये नहीं कह सकते कि चिराग को सब कुछ समझ में आ रहा है, ये नहीं, अब सात साल के बच्चे को सब कुछ नहीं समझ में आ रहा है, लेकिन इतना समझ में आ रहा है कि यहाँ जो लोग लाल लाल कपड़े पहनते हैं वो है भगवत गीता पे बोलते हैं। इतनी बात समझ में आती है चिराग आपको? हम लोग सब बाकी बातें बोलते हैं समझ में नहीं आता ना, वो भी आता है, ठीक है, थोड़ा थोड़ा आता होगा। So now think about it, आप में से कितने लोगों के ऐसा हुआ था कि बचपन में आपके पिताजी या माताजी रोज सुबह यज्ञ करते हो? स्वाहा, आहा, इत्यादि। आप क्या करते थे? ओके। हाँ नवरात्र में थोड़ा बहुत करते होंगे, लेकिन वो बहुत बोरिंग तरीके से होता था। उसमें कुछ मंत्र पाठ वगैरह ठीक से नहीं होता था। जैसे हम लोग श्रीमान मुकुंद दत्त प्रभु, यहाँ मेरा सेकंड इनिशिएशन के हो गया था वहाँ पे, और उसके बाद उन्होंने यज्ञ यहाँ किया था। वेरी नाइस बहुत सुंदर तरह से वो यज्ञ कर रहे थे, और उसका पूरा फ्यूम्स फ्यूम्स नहीं कहना चाहिए, धुआँ निकल रहा था वो पूरा यज्ञशाला में। It was everything you could feel purification done by proper Brahmana with proper मंत्रोच्चारण इत्यादि द्वारा कर रहे थे। You can feel that. मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं कि बच्चे भले समझ न सके, लेकिन देख रहे हैं कि पिताजी उठकर क्या करते हैं, या जो भी पितामह क्या कर रहे हैं, सुबह यज्ञ कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे भी तो देख रहे हैं ना, बच्चे लोग देखते हैं माँ माँ पिताजी जो है वो मंगल आरती जा रहे हैं। जब जाएंगे तब तो देखेंगे, और उसके लिए होने चाहिए माता पिता। तो यहाँ कहना है कि अगर ऐसे, ऐसे लोग मर जाएंगे, मृत्यु को और एक साथ मृत्यु मृत्यु तो सबकी होती है, लेकिन एकदम से मर जाएंगे तो सब जगह यज्ञ आदि बंद हो जाएंगे कि नहीं? कौन बताएगा क्या करना है? सब लोग देख पा रहे, श्लोक बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी। अब वैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आपको मान लीजिए यहाँ पे डेटी वर्शिप सीखनी है तो मुकुंद प्रभु सिखाते हैं कि नहीं? किताब से पढ़ के क्यों नहीं सीख लेते? आप जान रहे हैं कि किताब से पढ़ के सीखना और प्रभु जी से व्यक्तिगत सीखने में बहुत अंतर हो जाएगा। ये that experience is there, और पुस्तक की बातें तो बताएंगे ही, लेकिन वो एक्सपीरियंस भी तो गुरु का होता है कि नहीं? अब मान लो गुरु ही चले गए तो फिर कैसे सीखेंगे आप बताइए? ऑल राइट, ठीक है। उता का अर्थ है अपि, अर्थात निश्चित ही, और इसका संबंध कृतस्नम शब्द से है, अर्थात धार्मिक अनुष्ठानों के नष्ट होने से अधर्म शेष सभी परिवार के लोगों और बच्चों को उत अर्थात भी यानी निश्चय के अर्थ में अभिभवती अर्थात ग्रसित कर लेगा। समझ में आ रहा है? कृतस्नम का मतलब होता है संपूर्ण। तो जब ये कुल क्षय हो जाएगा, कुल धर्म नष्ट हो जाएगा, जब कुल धर्म नष्ट हो जाएगा तो जो बच्चे हैं और अन्य लोग हैं वह तो अधर्म के द्वारा ग्रसित हो ही जाएंगे। ये समझिए बात, इस बात को, ग्रसित होगा जैसे मान लो रक्षक हट जाए और बाघ आकर के भेड़ों को खा जाए, उनकी कौन रक्षा करेगा? जैसे मैंने अभी आपको बताया कि चिराग प्रभु को नहीं पता है पाप और पुण्य क्या है, तो उनको अधर्म में प्रवृत्त कराना कितना आसान है। लेकिन जो बच्चा बचपन से ही भगवान की भक्ति में लगा हुआ है उसको माया या अन्य लोग जो है इससे प्रवर्तित नहीं कर पाएंगे, अगर वो भक्ति करता रहता है।
अब कोई हाँ या ना या कुछ, कोई सो रहे हैं सब लोग? कौन सी, नहीं समझ पा रहे हैं इस बात को? जब कोई बताने वाला ही नहीं होगा आने वाली पीढ़ी को कि भाई अधर्म क्या है तो सारी पीढ़ी अधर्म प्रवर्तित हो जाएगी कि नहीं? तो यही कृतस्नम शब्द है। कृतस्नम मतलब संपूर्ण और अप उत मतलब निश्चित, अपि मतलब अपि का निश्चित अर्थ में मतलब इसमें कोई संदेह नहीं है कि एक भी व्यक्ति नहीं रहेगा जो अधर्म के द्वारा ग्रसित ना किया जाए। देखते आप मैं पहले इसको समझिए आप। Is it okay? Sanskrit देखिए तो समझ में आएगा मैं क्या कहना चाहता हूं। कुलम कृष्णम अर्थात संपूर्ण कुल को अधर्म अभिभवती उत। तो यहां पे उता का अर्थ ले जा रहा अपि, अपि मतलब निश्चय ही पूरे कुल को, एक ऐसा नहीं कह सकते कि कुल में कुछ छूट जाएगा, सभी को अधर्म ग्रसित कर लेगा। ग्रसित का मतलब होता है ढक लेगा, उस अर्थ में भी लेंगे, खा जाएगा, ऐसे कह लीजिए, वो वो अधर्म में ही जाएंगे। Is it okay? ठीक है। तात्पर्य, वर्णाश्रम अवस्था में धार्मिक परंपराओं के अनेक नियम हैं जिनकी सहायता से परिवार के सदस्य ठीक से उन्नति करके आध्यात्मिक मूल्यों की उपलब्धि कर सकते हैं। एक छोटा सा उदाहरण आपको दूंगा। हमारे ग्रुप में सुरभि माता जी की भतीजी हैं पारखी, उसका बर्थडे था, तो मैंने कहा ऐसा करो आज आप जाके गायों को रोटी खिलाओ, और उन्हें रोटी खिलाई, उनको बहुत अच्छा लगा। यानी कि अभी तक उन्होंने कभी रोटी नहीं खिलाई। आप कहेंगे ये उदाहरण तो बहुत सिंपल सी बात है, आप ऐसे क्यों बोल रहे हैं? कितने बच्चे अपने बर्थडे पे आजकल गायों को रोटी खिलाने जाएंगे? वास्तवतः तो हमें रोज ही खिलाना चाहिए गायों को। ये सामान्य बात मत सोचिएगा। गो ग्रासम गो प्रदक्षिणम और गायों को या खुजलाना, इससे गाय प्रसन्न होती है, उससे कृष्ण प्रसन्न होते हैं। जीव गोस्वामी जी बोलते हैं वैष्णव करना चाहिए। मैं भी भूल जाता हूँ, याद नहीं रहता है, लेकिन it's very very, जब किसी गाय सामने है फिर भी याद नहीं रहता, तो करना चाहिए। तो मैंने एक उदाहरण क्यों दिया? जब बताया गया कि आज आपका बर्थडे है, आप गायों को कुछ खिलाइए, तो कुछ धर्म हुआ कि नहीं हुआ? अब आप ये बताइए कि नहीं बताया जाता तो क्या उनको कभी आइडिया आने वाला था कि गायों को खिलाना चाहिए? बहुत होगा तो केक काट लेंगे, खा के खुद ही खा जाएंगे। वह भी अर्पित नहीं होता है। भक्त है तो उनके तो अर्पित होगा, लेकिन सामान्य कभी आपके मन में कभी आइडिया आया, आपने बर्थडे नहीं मनाया अपने?
किस कितने, और बल्कि उसमें हम लोग उल्टा और कुछ करते हैं। आप देखिए ना, वो जो क्या कहते हैं, कैंडल्स होती है, उसको फूक देते हैं। <laughs> तो वो और अब मनुष्य माना जाएगा और उस पर भी आपकी थूक उस पूरे केक में चली जाती है। आपको पता है बात? सोचे नहीं? करते तो आपको पता है कि कुछ थूक जाएगी तो आपका उच्चिष्ट सब लोग ग्रहण करेंगे। वाह वाह, जाए हो जाए हो। कभी सोचा आपने इस तरह से? अब देख रहे हैं कि अब देखो, एक छोटी सी बात, अब आप कभी नहीं करेंगे ना, फूक नहीं मारेंगे ना कभी, अरे मेरी थूक सब जगह चली जाएगी और आप बाकी लोग खाएँगे भी नहीं। और इसको करने में पिताजी भी हैं और बच्चा भी है, चल रहा है कि नहीं, फूक मार रहे हैं कि नहीं। अब एक और प्रश्न बनेगा, अरे तो थूक चली जाएगी तो उसे खाने में क्या दिक्कत है? तो फिर गीता का बात सोचे, उच्चिष्टम अपिचामेध्यम इत्यादि, तामसम, वो तामस भोजन होता है किसी का झूठा खाना। अगर वो वैष्णव वैष्णव तो क्या बोलेंगे, वो प्रसाद ऐसे ही नहीं है, उसका झूठा खाएँगे। मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल ले रहा हूँ कि एक कृत्य है बर्थडे का, जन्मदिन का, उसमें क्या धर्म करना चाहिए लोगों को नहीं पता रहता है कि नहीं। तो अब मैंने उदाहरण क्यों दिया, अगर बाबा जी दा, दा, दादाजी भक्त होते तो क्या करते, बेटा आ, जो भी छोटा बच्चा हो बड़ा बच्चा हो, आप गाय को रोटी खिलाओ, वैष्णव की सेवा करो, करते कि नहीं करते? बच्चे को पता नहीं है लेकिन वह धर्म में प्रवृत्त होता कि नहीं, और बच्चे को पता नहीं है वह अधर्म में प्रवृत्त हो रहा है कि नहीं। क्लियर? तो वो व्यक्ति का जिंदा रहना जरूरी है और उसका धर्म का ज्ञान होना जरूरी है, स्पष्ट है। तो ये मैं उदाहरण इसलिए दिया कि परंपरा में धर्म की परंपरा चलती जाती है। प्राय प्राय लोग क्यों करते हैं ऐसा, पापा ने कहा, मम्मी ने कहा, त्या दे दे, ऐसे करके देखते देखते करने लग जाते हैं। तो जो भी हो, अगर वो प्रामाणिक रूप से कार्य किया जा रहा है तो उसका लाभ होगा। याद है प्रभुपाद जी बोलते थे, वो सुबह उठते थे और उनके पिताजी की घंटी उनको दिखाई सुनाई पड़ती, tin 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 tin, वो भगवान की आराधना कर रहे थे। आप में से कितने लोग को आपके माता पिता दिखे सुबह टिन टिन करते हुए कृष्ण की पूजा करते हुए, when you are actually small? आप बहुत बड़े हो गए, मैं तो समझ गया हूँ, लेकिन आप लोग घर में पूजा होती थी भगवान कृष्ण? गुजरात में शायद होती होगी, देवी देवताओं की होगी, फिर भी कुछ है। लेकिन प्राय प्राय घरों में हम मैं बहुत इंप्रेस नहीं होता था। लोग थोड़ा सा देर में ही उठते थे, सारा काम वाम खत्म कर लिया, उसका जब स्नान कर लिया उसके बाद कुछ वो काली वाली धूप अजीब से जला दी से करके। मैं तो खाली ये सोच रहा था कि जो हमारी गौ माता की धूप है, मैं एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा हूँ, इट इज सो इंटॉक्सिकेटिंग, वो जो लोबान धूप है, अगर वही हमारे पिताजी भगवान को अर्पित की होते तब भी हमको याद रहता कि क्या है। मैं मजाक इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि जब मैं इस्कॉन बैंगलोर में पहली बार गया, आई वाज मेस्मराइज्ड, ये सुगंध क्या है, कृष्ण को इतनी सुंदर सुगंध उन्होंने अर्पित की थी। और ये सोचिए, मुझे तो 21 साल तक ये पता नहीं था कि रोटी दाल सब्जी भी भोग भगवान को लगा सकते हैं। आप लोगों को पता था ये बात? आपके घर में लगता था रोटी दाल की? फेस्टिवल में लगता होगा, हाँ। लेकिन भगवान कृष्ण को तो हमने कभी देखा ही नहीं इस प्रकार से होते हुए।
हाँ। तो अब मैं ये सब बातें क्यों बोल रहा समझ में आ रहा है? धर्म की परंपरा नष्ट हो जाने से ऐसा ही होता है, लोग अधर्म में ही प्रवृत्त होते हैं, फाइन। बल्कि अगर क्या कहा जाए, हमने तो प्राय देखा बर्थडे वाले दिन, तो फिर हमारे बर्थडे वाले दिन किसी का लास्ट डे रहा होता होता था। समझ गए इसका अर्थ? समझ गए ना? बहुत से घरों में बच्चे का बर्थडे मतलब अब किसी के का लास्ट डे होगा, नॉन वेज खाया जाएगा। तो कितना बड़ा, हमें हमारे एक रिश्तेदार के शादी में 109 मुर्गे कटे थे। आप लोग हंस रहे हैं, मुर्गा भी हंस रहा था क्या? शादी कितना ऑस्पिशियस, मतलब एक एक दृष्टि से शादी कितना एक विवाह यज्ञ है, और उसको काल भैरव का यज्ञ बना दिया <laughs> मुर्गा काट काट करके। और पंडित जी भी कुछ नहीं कह रहे, मंगलम भगवान विष्णु चल रहा है, देख रहे हैं किस तरह धार्मिक परंपरा नष्ट हो रही है। पंडित जी भी कुछ नहीं कह रहे, क्योंकि उनको पांच हजार रुपए दे करके चुप कर दिया जाता, जो भी उसको दक्षिणा हो। He is not saying anything. वो भी ये भी नहीं बता रहे आज भी चल रहा है कि नहीं, यह भी नहीं बता रहे हैं कि इस सारे भोजन को, अच्छा अगर भोजन हो, प्याज लहसुन से रहित, भगवान को भोग लगाकर प्रसाद सबको बांटा जाए, कितना आशीर्वाद मिलेगा दोनों को ही, पति और पति दोनों को मिलेगा, वधु वर वर दोनों को मिलेगा, वर वधु को। लेकिन देखिए, और कितना आश्चर्य है ना, शादी के कार्ड के ऊपर वो देवताओं का फोटो भी लगा देंगे, तो वहां काल भैरव का फोटो क्यों नहीं लगाते? लगाते हैं गणेश जी, गणेश जी मुर्गा खाते हैं आपका। आप लोग को लग रहा होगा क्या बातें कर रहे हैं, लेकिन ये धर्म की परंपरा को नष्ट करने का मतलब हुआ कि नहीं? सी <laughs> कोई उत्तर है आप लोग बताइए, कोई उत्तर है? गणेश जी का फोटो लगा रहे हो, गणेश जी गणेश जी मुर्गा खाते हैं, सब कुछ होता है। People are completely blind to dharma, इसलिए कह रहे हैं कृष्णम पूरी तरह से। एक और आप समझ लीजिए, कुलम कृष्णम अधर्म को आप कृतस्न शब्द को कुलम से जोड़ दीजिए और कृतस्न शब्द को अधर्म से जोड़ दीजिए, अधर्म पूरा पूरा ग्रसित कर लेता है। समझने का प्रयास कीजिए। मान लीजिए हमारा कुल है सामने, हम लोग बैठे हुए हैं, तो हम सबको मान लो टेन टेन परसेंट अधर्म ने पकड़ लिया, तो ये कहा जा सकता है कि अधर्म ने पूरे कुल को पकड़ लिया, लेकिन हर व्यक्ति को पूरा नहीं पकड़ा है। What do you think? लेकिन जब पता, पिताजी माताजी या जो भी बताने वाला नहीं है, तो हर व्यक्ति को पूरा पकड़ा रहेगा अधर्म। ये देख रहे हैं आप अपने जीवन में, हम लोग देखे हैं ना कि जब भक्ति के बारे में नहीं पता है तो अधर्म में ही पूरे रसगुल्ले की तरह डूबे और सभी डूबे हैं, चाचा जी भी चाची जी भी। कदाचित आप भक्ति करने लग जाए तब उनको लगता है क्या हो गया तुमको, हमको तो हँसी आ रही है, हमारे मेरे ही नाम का, कर्मी नाम का एक व्यक्ति था हमारे में मित्र बोला, अरे, तुम कायस्थ होकर के मांस छोड़ दिए? ओहो। <laughs> उसको बहुत दुखी लग रहा था कि मैं कितने अधर्म में प्रवृत्त गया, कुल धर्म की परंपरा का नाश कर दिया, कुल का क्षय कर दिया इत्यादि। <laughs> And yeah, we're not the Kayastha or Brahman or whatever, but see how how bewildered people are. कितने उसमें अद्भुत है ना। दो समझ गए कृष्णम शब्द? पूरे कुल को पकड़ेगा और पूरा पूरा पकड़ लेगा। कोई चेतना रही नहीं रहेगी कि धर्म क्या है। परिवार में जन्म से लेकर मृत्यु तक के सारे संस्कारों के लिए वयोवृद्ध लोग उत्तरदायी होते हैं। थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए, संस्कार का मतलब समझते हैं, क्या अर्थ होता है संस्कार का? संस्कार का अर्थ क्या समझते हैं आप? संस्कार करना, संस्करण करना, शुद्धिकरण के अर्थ में। देखिए, कुछ शब्द हम लोग रोज सुनते हैं, लेकिन शायद ना ध्यान देते हो। संस्कार का मतलब है शुद्धिकरण करना। तो आप जानते हैं, होना ऐसा चाहिए, क्या कहते हैं उसको? सबसे पहले संस्कार है गर्भाधान संस्कार। संतान उत्पन्न करने से पहले ही माता और पिता दोनों को शुद्ध चेतना में होना चाहिए, वहीं से प्यूरिफिकेशन चालू। ये पता है आजकल के लोगों को? नहीं पता है। उसके बाद बहुत सारी चीजें होती हैं, हमको तो उतना पता नहीं है, लेकिन हमको भी पता नहीं इसके बारे में ज़्यादा, लेकिन भक्त लोग जानते ही होंगे इसके बारे में, या जानते नहीं होंगे तो आप कुछ उस पर सेमिनार दे सकते हैं। दस संस्कार होते हैं, दसवें संस्कार बोलते हैं, षोडश संस्कार होते हैं, दस सोलह अलग अलग आचार्यों ने अलग दिए, हमको उस बारे में ज़्यादा नहीं पता है। इतना पता है कि हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे, ये सर्वश्रेष्ठ संस्कार है, इसके बराबर तो कोई भी नहीं है। प्रभुपाद जी इसको बोले थे कि जब, अरे हाँ बहुत लंबा विस्तार हो जाएगा, लेकिन गर्भधान संस्कार यानी वह शुद्धिकरण की प्रक्रिया है। उसके बाद जन्म होने के बाद भी वो महाप्रभु का भी तो हुआ था, वो हाथे खड़ी हाथे खाड़ी विद्यारंभ संस्कार होता है, उसमें कर्ण भेदन संस्कार होता है, बहुत सारे संस्कार होते हैं जिसके द्वारा क्रमशः जीव शुद्ध होता जाता है। और इसमें आप देखेंगे कि वयोवृद्ध लोग उत्तरदायी होते हैं। ये भी देखा गया है कि संतान उत्पन्न होती है तो उसमें क्या कहते हैं उसको, सासू माँ बोलेंगे, सासू माँ होंगी या वो सब बताते हैं कि बेटा बच्चों को सासू अपने बहू को बताएगी इसको ऐसे खिलाओ ऐसे खिलाओ, या माँ बताती है, दोनों तरह से होता है ना। वो गायब हो जाती हैं, मान लो मान लो गायब हो जाएं तो बहू को नहीं पता रहेगा पूरी ठीक ठीक प्रकार से कि बच्चे को क्या खिलाना होता है। मेक सेंस? से वो बोलेंगे छोटा बच्चा इसकी मालिश करो, अब इसको धूप में ले जाओ, ये सब एक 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 एग्जाम्पल दे रहा हूँ और बहुत विस्तार होता है, बहुत विस्तार होता है। ये ये आज फेस्टिवल आया, इसमें ये करना है, इत्यादि इत्यादि।
ठीक है, ऐसा होता है। नई माता जी लोगों को क्या पता रहेगा? कुछ भी नहीं पता रहेगा। आजकल उतना कल्चर रह नहीं गया, नहीं तो अब अगर पहले के ज़मानों में छोटेपन से ही लाइक दस बारह साल से ही लड़कियों को नानी दादी सिखाती थी कि ये करो, ऐसे करो, ये सब उनको मालूम चल जाता था ऐसे करना। आजकल न्यूक्लियर फैमिली है तो कैसे सीखेंगे बताइए? है कि नहीं? न्यूक्लियर बॉम्ब <laughs> आरती करना कितने लोगों को आता होगा घर में? ठीक ठीक। आपको तो अरे आप तो ट्रेंड ब्रह्मचारी हैं, वैसे बोल रहा हूँ कि अगर पूछ लिया जाए कि आरती भगवान की कैसे करनी चाहिए तो वह भी ना आता होगा। आपको आता है तो सीखे होंगे किसी से ना, किताब से सीख ली सब। This is not amazing भगवान की आरती भी करना नहीं बच्चों को आता होगा। यस। किंतु इन वयोवृद्धों की मृत्यु के पश्चात संस्कार संबंधी पारिवारिक परंपराएँ रुक जाती हैं और परिवार के जो तरुण सदस्य बचे रहते हैं, वे अधर्म व व्यसनों में प्रवृत्त होने से मुक्ति लाभ से वंचित रह सकते हैं। हाँ एक बात मैं बताना भूल गया कि देखिए ये सारे प्यूरिफिकेशन हैं किस लिए? They are not just for the sake of doing them clear है कि क्यों? वर्णाश्रम का जो भी सेटअप है, उसका उद्देश्य क्या है? को बता सकता है? संसिद्धिम हरितोषणम। अतः पुंबी द्विजा सृष्टा वर्णाश्रम विभागशः स्वनिष्ठतस्य धर्मस्य संसिद्धिर हरितोषणम। ये जितना भी वर्णाश्रम का व्यवस्था है, उसको, उसका उद्देश्य है भगवान हरि को संतुष्ट करना। तस्मात इसलिए एकेन मनसा भगवान सात्वताम पति श्रोतव्य कीर्तितव्यश्च ध्येय पूजश्चनता। इसलिए एक मन से मन को कहीं और ना ले जा करके भगवान के बारे में सुनना चाहिए, बोलना चाहिए, उनका स्मरण करना चाहिए, उनकी पूजन करना चाहिए। तो आप समझ रहे हैं कि सारे संस्कारों का उद्देश्य क्या है कि उस जीव को ऐसी ट्रेनिंग प्राप्त हो कि वो चार कार्यों में प्रवृत्त होना सीखे। और अभी अगर कोई इस क्लास में बहुत छोटे बच्चे नहीं हैं, लेकिन अगर छोटे बच्चे पूछ लें, अगर उनके माता पिता भक्त नहीं हो कि मानव जीवन का लक्ष्य क्या है तो ठन ठन गोपाल उन्हें कुछ नहीं पता और उस बारे में माता पिता कुछ नहीं बता सकते। चिराग, आपके माँ तो खैर डिवोटी हैं तो आपको पता होगा, आपको हम परेशान नहीं करेंगे, लेकिन अगर डिवोटी नहीं है तो वो नहीं बता सकते। मुझे एक बार मेरे एक रिश्तेदार की ने बोला कि उनकी लड़की पूछ रही थी, पापा आप भी मरोगे? <laughs> हाँ हम भी मरेंगे, हम भी मरेंगे। तो हाँ हम भी, बेटा तुम भी मर जाओगे। मरने के बाद हम कहाँ जाते हैं, क्या होता है? नहीं बेटा तुम हमसे मत पूछो, भैया से पूछना, भैया से पूछना, भैया से पूछना। तो जन्म आप दिए हैं कि कोई और दिए बताइए, क्यों जन्म दिए जब ये भी उत्तर देने का सामर्थ्य नहीं है? और कितने धड़ल्ले से लोग बच्चे पैदा कर रहे हैं विदाउट लाइसेंस, सरकार भी कोई ऑब्जेक्शन नहीं करती।
और ऑब्जेक्शन क्यों करेगी सरकार, तो उस बारे में कुछ बोल ही नहीं रही है। बल्कि जब अगर कुछ बोलने के लिए इस्कॉन के भक्त जाएँगे कि भाई मुक्ति के प्रयास के लिए करना चाहिए, उसको कहते हैं नहीं धर्म का प्रचार अब मत कीजिए, नहीं तो कहीं ये धर्म कृतस्नम पूरे कुल को अभिभवित बदल ना दे। ये डर है लोगों को। अतः किसी भी कारणवश परिवार वयोवृद्धों का वध नहीं होना चाहिए। ठीक है, हम किस श्लोक आज कर पाए, अगला प्रश्नोत्तर देख लेते हैं। हम बहुत सारी बातें श्लोक के संबंध से लेकर के प्रेजेंट कंटेक्स्ट में भी लिंक करने का प्रयास कर रहे थे। So there are no questions here. Question तो कुछ खास है नहीं इसमें। Will just stop here. Bhagavad Gita 1.39, अर्जुन का निम्नलिखित शब्द प्रयोग से क्या आशय है? कुलक्षये, कुलधर्माः, कृतस्नम और उत। अलग अलग हैं, एक ही बात नहीं है। कुल क्षय से क्या आशय है, कुल धर्म से क्या आशय है, कृतस्नम से क्या आशय है। वर्षा माता जी, give you a chance, yes please.
Hare Krishna Prabhu ji.
Hmm.
Sir, कुलक्षय शब्द से अर्जुन कुल के नाश से होने वाले पाप का वर्णन कर रहे हैं। वे के नाश से सनातन धर्म, सनातन कुल धर्म का नाश हो जाएगा। और कुल धर्म इसका अर्थ है कि पारंपरिक परंपरा, यानी कि कुल की परंपरा नष्ट होने से सभी लोग अधर्म में ही प्रवृत्त हो जाएँगे। और कुल धर्म या पारिवारिक परंपरा के लिए वयोवृद्ध लोग उत्तरदायी होते हैं। अगर वो लोग नहीं रहेंगे तो आने वाली पीढ़ी को ये पता ही नहीं होगा कि धर्म क्या है और अधर्म क्या है। कृष्णम शब्द का अर्थ है संपूर्ण, यानी कि कुल धर्म के नाश से संपूर्ण कुल, यानी कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं होगा कि जो अधर्म से ग्रसित न हो, संपूर्ण कुल में अधर्म फैल जाएगा। और उत का अर्थ है निश्चित ही, यानी कि इसमें कोई संदेह नहीं है कि ऐसा कोई व्यक्ति नहीं होगा जिसमें अधर्म का प्रभाव न हो, वो जो अधर्म से ग्रसित न हो।
वाह, आपको अगला, अगला श्लोक क्लास आप ही दे दीजिए। वेरी नाइस। क्या आप, मुझे ऐसा संदेह हो रहा था कि आप पहले नई डिवोटी हैं, but seems you are accomplished devotee. Good. वर्णाश्रम व्यवस्था में किस प्रकार आध्यात्मिक मूल्यों की उपलब्धि की जा सकती है? साधना भक्ति माता जी। जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी वर्णाश्रम व्यवस्था में धार्मिक परंपराओं के जो नियम हैं उनकी सहायता से परिवार के सदस्यों को हम ठीक से शिक्षा दे के उनको आध्यात्मिक मूल्यों को सिखा सकते हैं।
हाँ, बोलिए।
तो
हाँ एक बात और इसमें बताना चाह रहा था, मैं बताना भूल गया। By precept and by example that's how you pass on मतलब शिक्षा के द्वारा और संस्कृति अपने आचरण के द्वारा आप सिखाते हैं। केवल आचरण से नहीं सिखा सकते। मान लो आप तनिष प्रभु अच्छी आपको पता नहीं है, बहुत अच्छे को कहे, आप लोग को नहीं मालूम चलेगा I know very nicely तो क्या आप केवल अच्छा खाना बनाने, बना करके लोगों को सिखा सकते हैं? You have to teach also सुनाई पड़ा? ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। शिक्षा भी देनी है और खाना भी मतलब खाना आपको आचरण भी करके सिखाना है। मान लो कोई सीनियर भक्त है, वो मंगल आरती जा रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है जा रहे हैं, तो क्यों जा रहे हैं? वो नहीं बताएँगे तो ऐसा नहीं कि केवल देख करके व्यक्ति चलने लग जाएगा। देखने का प्रभाव होता है, लेकिन आचरण का प्रभाव होता है, लेकिन आपको बताना भी पड़ेगा। बताने का बहुत महत्व होता है। और ये भी समझ लीजिएगा, एक बार में व्यक्ति को समझ में नहीं आता है, इसलिए भी बोला जाता है कि बताओ और नहीं मान पाए तो गुस्सा मत हो। ये सेकंड पार्ट बड़ा कठिन होता है। आपने कभी किसी को सिखाया भक्ति में कुछ, और आपके मन में कभी ये नहीं आता ये समझ क्यों नहीं रहा है? <laughs> इसको सब इतनी सी बात क्यों नहीं समझ में आती? <laughs> कि नहीं? और तब बड़ा क्रोध आता है कि नहीं इतनी सी बात क्यों नहीं समझ रहा है, क्योंकि इसका दिमाग अभी इतना सा है। <laughs> जैसे जैसे दिमाग उसे एक्सपैंड करेगा वो समझ पाएगा इस बात को। ठीक है, <laughs> इतनी सी बात तुमको समझ में नहीं आती, हमको बोल क्या इतनी सी बातें समझ में आती तुमको, लेकिन नहीं, धैर्य पूर्वक बोलना चाहिए। ध्यान कैसे पास ऑन करेंगे ज्ञान को? बाय प्रिसेप्ट, शिक्षा के द्वारा और आचरण के द्वारा। वयोवृद्ध लोग किन के लिए उत्तरदायी होते हैं? घर में कलेश के लिए। <laughs> जैसे हमने अपने घर में देखा था, खूब दादा दादी झगड़ा करते थे। अब देखो, अगर हमारे दादा दादी बैठ करके भागवत पढ़ रहे होते तो उसका प्रभाव नहीं आता। मैं एक मामले में अपनी दादी की तारीफ करूँगा, अब इतनी सुंदर वो स्टोरी सुनाती थी, हम लोग घंटों बैठे रहते थे। और आपको आश्चर्य होगा कि वो नई स्टोरी नहीं सुनाती थी, वो अपने पिताजी की नहीं, पिताजी से बहुत आसक्त थी, तो वो पिताजी के ही गुणगान में वही कहानी बार बार सुनाती थी, लेकिन इतना रुचि लेकर बीच में तो रोने लग जाएँगे इस पूरे इमोशंस। मैं सोच रहा काश ये भागवत पढ़ी होती तो हम लोग कितनी सारी भागवत की स्टोरी सुनाते हैं। एक भी भागवत की स्टोरी नहीं सुनाई उन्होंने जीवन में, कभी पढ़ी नहीं।
But she had that capability of no mimicry वगैरह सारा कुछ करके बताती थी। तो अगर वही स्टोरी हम लोग को मतलब प्रहलाद की सुनाती या कुछ, कभी उनके मुख से नहीं निकला। मैं निंदा नहीं बोल रहा मतलब एक मुझे खेद उत्पन्न कर रहा प्रस्तुत है। बाबा जी तो यही पूछ लिए कि भाई भगवान विष्णु स्त्री है कि पुरुष है? <laughs> कि पुरुष तो दिखते हैं और स्त्री है क्योंकि भाई बच्चे को उत्पन्न किया है तो क्या स्त्री की तरह बच्चा उत्पन्न किया है? <laughs> तो कैसे, अब देख रहे हैं ना, हम अगर ज्ञान में रहे तो कैसे उसमें क्या बोला जाए? बहुत अच्छा मैं अभी देखा कि जैसे एक, एक माता जी ने अपनी भतीजी को बताया कृष्ण भावना के बारे में, वो सोलह माला पे आ गई भतीजी, सत्रह साल की बच्ची सोलह माला पे। How is it possible? सुबह उठ के स्नान करने लगे, सब कुछ करने लगे, तिलक भी लगाने लगे। अब कब तक लगाएँगे वो तो भगवान जाने, लेकिन ये आप लोग समझ नहीं पा रहे। अगर वाकई बच्चों को ट्रेनिंग दी जाए तो बहुत उनका जीवन कोई क्षेत्र में बहुत आगे बढ़ सकते हैं। मेरी बात आप समझ पा रहे हैं? बिकॉज एकदम उसमें कोई क्या खाली स्लेट रहती है। तो वह वृद्ध लोग किसके लिए उत्तरदायी होते हैं? ओके, आदित्य प्रभु।
हरे कृष्ण प्रभु जी परिवार में जन्म से लेकर मृत्यु तक के सारे संस्कारों के लिए वयोवृद्ध लोग उत्तरदायी रहते हैं। जितने भी जितने भी शुद्धिकरण का जो रहता है शिक्षा का रहता है।
हाँ, आप अगर देखें भी, छोटा सा एग्जांपल ले, जैसे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, हमने मैंने सुना है इसके बारे में कि आज भी उसने अपने स्टैंडर्ड बनाए रखे हुए। मैं मे बी I am wrong, लेकिन ऐसा हमने सुना है। हाँ, मेरा प्रिय शाओलिन टेम्पल, वह भी पंद्रह साल सौ साल से इस्टेब्लिश्ड है। और मैं ये इसलिए बोलना चाह रहा हूँ कि उनके यहाँ सिस्टम है, उनके यहाँ जो लीडर मास्टर है उसका बड़ा सम्मान होता है और वो शिक्षा देता है। और मैं एक और चीज नोटिस कर रहा था, बहुत छोटपन से लोग इसमें एडमिशन ले लेते हैं, बहुत छोटा, मतलब शायद चिराग की उम्र के होंगे, एकदम छोटे छोटे बच्चे गंभीर डिसिप्लिन में करने के लिए तैयार रहते हैं, आगे जाके वो मास्टर बन जाते हैं। आप क्या सोचते हैं मेरे जैसे व्यक्ति कुंफू सीख पाएगा? <laughs> आई मीन टू से चालीस साल में। मैं कल एक साम्यता बिठा रहा हूं, आपको लगता है कि क्या भक्ति में चले आप कभी भी आइए फायदा होगा, लेकिन जो जवानी से बचपन से भक्ति कर रहा है उसमें और जो वृद्धावस्था में करेगा उसे कठिनाई तो आ ही जाएगी ना, सारी बात तो वो नहीं सीख पाएगा। और फिर सफाई भी करनी पड़ेगी, जो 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 गलत सीख लिया उसकी सफाई करनी पड़ेगी। वयोवृद्ध लोगों को बहुत उत्तर, किस चीज के लिए उत्तरदायी होते हैं? परंपरा का निर्वाह करने के लिए। सोचिए कि सही में आप लोग ऐसे आप लोग वृद्ध होंगे या सब लोग, और मतलब वृद्ध इन द सेंस कि आप लोग भक्ति कर रहे हैं, आगे आप लोग बहुत से लोग उच्चतर आश्रम में प्रवेश करेंगे, गृहस्थी में जो भी कह लीजिए, और मान लीजिए उसमें भी अच्छे से भक्ति करते रहे तो संतान भी जो होंगी वो उम्मीद कर रहे हैं, भगवान सब ठीक ही करते हैं कि मान लो भक्त हुए, तो उनको कितना सुंदर एटलीस्ट परिवेश प्राप्त होगा भक्ति करने का। हम ये नहीं कह रहे हैं कि उच्चतर आश्रम में जाइए ही, लेकिन हम एक बात बोल रहे हैं कि जो जाएगा वो है इस प्रकार से अपने घर में इस प्रकार का वातावरण निर्माण कर सकता है। परिवार के वयोवृद्धों का वध क्यों नहीं होना चाहिए, तात्पर्य के आधार पर स्पष्ट कीजिए। तानिशा माता जी want to answer this.
Hare Krishna Prabhu ji. परिवार के वयोवृद्धों का वध इसीलिए नहीं होना चाहिए क्योंकि इनकी मृत्यु के बाद संस्कार संबंधी पारिवारिक परंपराएँ रुक जाती हैं और जो परिवार में तरुण सदस्य बचे रहते हैं वह अधर्म व्यवसायों में प्रवृत्त होने से मुक्ति लाभ से वंचित रह सकते हैं।
जी हाँ, सही बताया, अब आप अपने शब्दों में बताइए।
मतलब कि प्रभु जी अगर जैसे सीनियर है फैमिली के, वो अगर मतलब नहीं रहते हैं तो जो छोटे लोग होते हैं उनको नहीं पता होता कि क्या करना है। जैसे कि आपने एग्जाम्पल दिया था कि जो लाइक मदर इन लॉ या मदर होती है वो बताती है कि कैसे क्या करना है, तो गाइड करने के लिए कोई नहीं होता सही गलत बताने के लिए।
यस, और मुख्य रूप से सही गलत का उद्देश्य क्या होना चाहिए?
और संस्कार।
व्यक्ति क्रमशः मुक्ति की तरफ जाए। There okay, so we'll stop here, no questions are there. काफी इंटरेस्टिंग है ये कल्चर को मेंटेन करने के लिए। So we'll stop here. Srila Prabhupada की जय, ताई गौर प्रेमानंदे।